सो फाइनली यहाँ पे Qpr2 का एक अनदर अपडेट आ चुका है इस रोम का, जो कि मुझे एवरी टाइम इसके हर एक अपडेट का इंतजार रहता है क्योंकि मुझे ये पसंद आता है। बट एक्चुअली मैं इस अपडेट में मैं क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है उससे रिलेटेड आपको सारी जानकारी देने वाला हूँ ताकि आप डिसाइड कर पाओ कि ये डालना है या नहीं। इस तरह कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि बदली गई है और वो कितना ज़्यादा आपके ऊपर इफेक्ट डालती है वो तो इस वीडियो के बाद ही आपको पता चल पाएगा। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना। अभी के टाइम पे इकलौता है कि यही रोम है जो कि काफ़ी कुछ चीज़ें प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ टच रिस्पॉन्स वगैरह जो रहती है वो काफ़ी बेहतरीन रहती है। लेकिन अभी एक प्रोजेक्ट इन्फिनिटी एक्स का अपडेट आ चुका है जिसका वीडियो मैंने एक दो दिन पहले ही दिया है, वो भी भाई काफ़ी टॉप नॉच परफॉर्मेंस देता है और मेरे हिसाब से वो बेस्ट की कैटेगरी में शामिल हो चुका है। तो क्या अभी ये स्टिल सेम वैसा ही फील देता है या कुछ कमियां हुई है वो देखेंगे। जहाँ पे आपको देखने को मिलता है हमारे मेंटेनर का नेम और एक लेटेस्ट अपडेट है जहाँ पे आपको दिखाई देता है वो एंड्रॉयड वर्जन वगैरह और बाकी डिटेल वगैरह। जहाँ पे आपको जो देखने को मिलता है 15.2 एंड्रॉयड 15 का यह ऑफिशियल अपडेट है। 1 अप्रैल का यहाँ पे वेंडर सिक्योरिटी है और 5 मई का यहाँ पे एंड्रॉयड सिक्योरिटी आपको देखने को मिल जाता है। सिलिनेक्स आपको इन्फोर्सिंग देखने को मिलता है। बिल्ड डेट वगैरह आप देख सकते हो 21 मई का ये बिल्ड डेट है और आज 1 हो चुका है, ठीक है। बाकी बैक की ओर चलते हैं तो यहाँ पे जो सेटिंग के अंदर स्मूथनेस की फीलिंग है वो बिल्कुल ही सेम रहती है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आता। साथ ही साथ सेटिंग के अंदर आपको वही सारे कॉमन सी चीज़ें देखने को मिलती है और ये जो अभी तक गैप है ना ये फिलअप नहीं हुआ है। I don't know कब तक ये फिल होगा, कोई बड़ी बात नहीं है, बट हाँ देखने में थोड़ा सा और सा लगता ज़रूर है। सेटिंग के अंदर वही सारे कॉमन से बेसिक से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि बिल्कुल ही सही है। यहाँ पे हम आते हैं तो यहाँ पे वही सारे आपको ऑप्शन मिलते हैं, I M E button space वगैरह का, यहाँ पे नेविगेशन हिंट्स वगैरह का, हैप्टिक्स वगैरह के आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं। बैक आने के बाद आपको मिलता है ऐप्स, जिसके अंदर यहाँ पे इस बार गेम टर्बो वी सिक्स यूज किया गया है, पावर टूल भी वी सिक्स यहाँ पे यूज किया गया है और साथ ही साथ यहाँ पे आपको जो देखने को मिलता है टर्बो चार्जिंग ये वी टू यूज किया गया है, यानी सब कुछ यहाँ पे अपडेटेड है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे आपको मिसिंग दिखाई दे रही होगी वो है पर ऐप पावर प्रोफाइल, जो कि यहाँ पे अब रिमूव्ड देखने को मुझे मिला है। क्योंकि पहले पावर टूल था, साथ साथ पर ऐप का भी प्रोफाइल का ऑप्शन था, लेकिन वो चीज़ यहाँ पे हट गई है, सिर्फ एक ही चीज़ रहा है। लेकिन यहाँ से ये काम करता है एक्चुअली में, मैंने इसे चेक कर रखा है और कितना अच्छे तरीके से रिजल्ट को बूस्ट करता है उसके रिजल्ट मैं आपको दिखाऊंगा तो आपको देखने में काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। लेकिन जैसे कि मैंने कहा था कुछ टाइम पहले कि चार्जिंग स्लो फील होती थी वो सॉल्व कर दिया गया था, बट इस अपडेट में मुझे फिर से चार्जिंग स्लो का फील हुआ है क्योंकि मैंने यहाँ पे भाई इसे ऑन कर रखा है। लेकिन जब मैं चार्जिंग को चेक करने आता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे कि हमारा जो चार्जिंग टाइमिंग है यहाँ पे 16 मिनट में 38% है और 11 मिनट में 13% है, जो कि काफ़ी ज़्यादा डाउन साइड में कहूँगा 90 वाट चार्जर होने के बावजूद भी, जो कि भाई ये सेम प्रॉब्लम मुझे कुछ टाइम पहले देखने को मिली थी, बीच में सॉल्व हुआ था और ये वापस से आ चुका है। तो मे बी आने वाले अपडेट में इसे फिर से फिक्स किया जाएगा।
बट ये थोड़ा सा आपको इरिटेट करेगा चार्जिंग के मामले में, क्योंकि जो सुपर फास्ट एक्चुअली में होता है वो फास्ट यहाँ पे फील नहीं होने वाला। इसे मैंने जो नॉर्मल बैलेंस और सभी चीज़ों पे डाल के चार्जिंग भी चेक किया गया, क्या पता यहाँ पे बूस्ट करने के बाद चार्जिंग इफेक्ट कर रहा हो, बट मुझे कोई खास डिफरेंट देखने को नहीं मिला है। साथ ही साथ यहाँ पे हम बात करें सिक्योरिटी वगैरह की तो वही सिमिलर सी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। अगर हम बात करते हैं सेटिंग के अंदर आने की तो यहाँ पे काफ़ी हद तक सारे कस्टमाइजेशन आपको सिमिलर ही देखने को मिलता है। और अगर आप पूछने वाले हो कि क्या यहाँ पे प्ले स्टोर वगैरह हमारे जो बाय डिफ़ॉल्ट पास रहता है या नहीं, तो भाई यहाँ पे दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि बाय डिफ़ॉल्ट ये मुझे पास देखने को नहीं मिला। जब मैं इसे चेक कर रहा था तो कुछ इस तरीके से सारे फेल आ रहे थे, और जब मैंने इसे ऑफ कर दिया उसके बाद जब मैंने इसे दोबारा चेक किया तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे हमें जो डिवाइस का जो बेसिक है ना वही पास देखने को मिला। तो यहाँ पे कोई बड़ा इशू नहीं है, बस आपको खुद से पास करना पड़ेगा। मैंने ऑलरेडी वीडियो दे रखा है जिसकी हेल्प से आप बूट और लॉक का जो स्पूफ है वो भी ऐड कर सकते हो और इसे पास भी कर सकते हो तीनों को। तो ये चीज़ है, अगर बाय डिफॉल्ट रहता है तो आपको एक्स्ट्रा स्टेप फॉलो नहीं करना पड़ता, लेकिन अब आपको फॉलो करना पड़ेगा अगर आप इस रोम को यूज करना चाहते हो तो। ये कोई बिग डील नहीं है, क्योंकि आजकल भाई गूगल ने सभी के एल लगा रखे हैं, तो ये चीज़ें हो रही है जो कि कुछ टाइम में मे बी थोड़ी सी नॉर्मल हो जाएगी, बट अभी आपको मैनुअली ये चीज़ें फिक्स करनी पड़ेगी, तो ये चीज़ आप ध्यान में ज़रूर रखना। उसके बाद लॉक स्क्रीन की बात करते हैं तो यहाँ पे वही सारे ऑप्शन मिलते हैं। बटन के अंदर भी सेम कस्टमाइजेशन आपको मिल जाता है। नोटिफिकेशंस वगैरह में भी आपको यहाँ पे सिमिलर सी चीज़ें ही देखने को मिल जाती है। साथ साथ स्टेटस बार के अंदर नेटवर्क ट्रैफिक, कस्टम लोगो वगैरह और बाकी सिमिलर से ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। क्यूब के अंदर आपको हेडर इमेज वगैरह देखने को मिल जाता है जो कि आप सेट कर सकते हो। ब्राइटनेस का अलग स्लाइडर आपको देखने को मिलता है। और डिस्प्ले के अंदर हम इन करते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है टाइम आउट, डार्क मोड के अंदर प्योर ब्लैक आपको देखने को मिल जाता है। लाइव डिस्प्ले का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे जो आपका टच सैम्पलिंग रेट है ये भी पहले से इंप्रूव हुआ है, लेकिन अगर आप इसे यूज करते हो एवरी टाइम तो आपको लो बैटरी का प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है कि अगर आप टच सैंपल को इंप्रूव कर रहे हो तो बैटरी पे इफेक्ट डालेगा। तो जब आपको इसकी नीड हो जैसे गेमिंग वगैरह तभी आप इसे यूज करो, अदरवाइज आप यहाँ पे ऑफ रख सकते हो या फिर यहाँ पे ऐप को भी सिलेक्ट कर सकते हो कि किसके ऊपर है जो इसका इंप्रूवमेंट है जो देखने को मिलना चाहिए। बाकी यहाँ पे टच कंट्रोल के भी ऑप्शन ऐड किए गए हैं जो कि लास्ट टाइम भी मैंने आपको शो किया था, जो कि काफ़ी सही तरीके से काम करता है और ये चीज़ आपको फील होती है जब आप इसे यूज करते हो तो। तो यहाँ पे ओवरऑल काफ़ी हद तक सिमिलर सी चीज़ें है, बस एक दो चीज़ मैंने आपको दिखाया कि हटा दिया गया, स्लो चार्जिंग हुई है। बट यहाँ पे जो कैमरा है, कैमरे के अंदर मुझे एक प्रॉब्लम आया कि जब भी मैं यहाँ पे कैमरा यूज कर रहा था और जब मैं इसे स्विच करता कुछ इस तरीके से ना, तो यहाँ पे मेरा कैमरा फ्रीज हो रहा था। मुझे तो ऐसा लगा कि भाई एरर दे देगा, लेकिन ये है जो अभी जस्ट एक बार फुल्ली यूज कर लेने के बाद अब कोई दिक्कत नहीं दे रहा, जबकि पिछले वाले अपडेट में ऐसा प्रॉब्लम नहीं था। मैं आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट में दिखा देता हूँ। कुछ देर के लिए हमारा जो कैमरा है वो ब्लर हो जाता है जब भी आप जो बैक से फ्रंट, फ्रंट से बैक है जो स्विच करते हो तो कुछ इस तरीके से। तो ये प्रॉब्लम मुझे देखने को मिला जो कि पहले नहीं था। तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि पिछले वाले अपडेट के कंपेरिजन में ये वाला अपडेट उतना ज़्यादा रिलायबल नहीं मुझे फील हुआ है जितना कि पहले वाले अपडेट में मुझे देखने को मिलता था।
तो थोड़ी बहुत तो कमी मैं यहाँ पे ज़रूर कहूँगा कि है, जो कि मे बी जल्दी सॉल्व हो जाएगा। तो अगर आप इसे यूज करने वाले हो ना तो यूज करके कमेंट करके बताना कि आप पिछले वाले अपडेट के कंपेरिजन में यहाँ पे कुछ चीज़ आपको मिसिंग सी लगी है या फिर नहीं लगी है। बाकी इसका जो सिस्टम लॉन्चर आपको देखने को मिलता था वही सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। अब रही बात यहाँ पे इसका रिजल्ट क्या निकल के आता है, तो वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ टेस्ट रिजल्ट वगैरह, जिससे आपको आइडिया लगेगा परफॉर्मेंस के बारे में। तो सबसे पहले मैंने गीकबेंच चेक किया, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा, इसमें कोई कमी देखने को नहीं मिला। उसके बाद यहाँ पे अन टू नॉर्मल टेस्टिंग पे कुछ इस तरीके से आया, जहाँ पे हीटिंग कंट्रोल है, मॉर्निंग के टाइम पे था, बस एक नॉर्मल सा फैन चालू। लेकिन अभी जस्ट मैंने वीडियो शूट करने से पहले करीब दोपहर का टाइम है, मैंने इसे जब चेक किया तो यहाँ पे आप देखोगे हमारा जो अन टू टू का स्कोर है ये इंप्रूव हुआ, लेकिन मैंने गेम टर्बो ऑन कर रखा था। यहाँ पे आप साइन भी देख सकते हो, यानी जो पावर प्रोफाइल दिया गया ना पावर टूल, उससे मैंने गेमिंग मोड ऑन किया। उसका जब रन किया तो यहाँ पर स्कोर इंप्रूव हुआ, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं हुआ जितना कि बाकी अदर रोम पे देखने को मिलता है। थोड़ा बहुत कहीं अंतर है, बट अंतर है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ देखने को मिली कि भाई हीटिंग कंट्रोल में था, 46 ही गया, क्योंकि ये जो डिवाइस है ना नॉर्मली 50 को तो टच कर देता है यूँ चुटकियों में, लेकिन ये चीज़ यहाँ पे मुझे ठीक देखने को मिली है हीटिंग के मामले में। हाँ फील तो होता है अच्छा खासा, लेकिन यहाँ पे बात हो रही है 50 टच करने की, वो चीज़ यहाँ पे नहीं देखने को मिलती। साथ साथ नॉर्मल ये है हमारा सी पी यू टोटल टेस्ट, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेकार सा है। उसके बाद मैंने यहाँ पे परफॉर्मेंस मोड को ऑन कर दिया, वही पावर टूल का हेल्प लेते हुए। तो यहाँ पे मैक्स डाउन है और मिनिमम के टाइम में तो भाई बैंड बच चुकी है, जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखाई देता हूँ। बैटरी के अंदर इन करते हैं और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ये पावर टूल, यहाँ से बस आपको जो इस पर डालना है। तो मैंने चेक किया तो एरर आया, लेकिन जैसे मैंने यहाँ पे गेम बूस्ट मोड ऑन कर दिया, उसके बाद जो रिजल्ट मुझे देखने को मिला है वो है हमारा किधर गया, ये रहा, ठीक है। यहाँ पे आप देखो चार लाख उन्नीस हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख अस्सी हज़ार है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा है। तो गेम बूस्ट मोड आपको एक पावर सप्लाई देता है, और अगर आपको अच्छा खासा नॉलेज है तो यहाँ से आप ये सारी चीज़ें बदल सकते हो, फ्रीक्वेंसी वगैरह और भी ज़्यादा परफॉर्मेंस को एक्स्ट्रा निकाल सकते हो। अगर नहीं पता तो नॉर्मल बस इस प्रोफाइल के हिसाब से अपने नीड के हिसाब से आप चेंज करो और यूज कर लो। तो ये चीज़ भी यहाँ पे काफ़ी सही निकल के आती है। साथ साथ गेमिंग का सेटिंग आपको अनलॉक मिल जाता है, फोटो स्टोरेज आपको अनलॉक मिल जाता है, जो कि अच्छा है। और चेन लॉक की बात करें तो यहाँ पे मोटा मोटी चेन लॉक आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो इंक्लूड किया गया है गेम बार वी सिक्स है, पावर टूल वी सिक्स है, टर्बो चार्जिंग वी टू आपको देखने को मिलता है, लाइका कैमरा है, डॉल्बी है, डॉल्बी विजन वगैरह है, हाई टच का सैंपल रेट भी ऐड किया गया है, ब्राइटनेस मोड भी एच बी एम ऐड किया गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी जो शो कर दिया है। बट अभी स्टिल मैं यहाँ पे यही कहूँगा कि अगर आप पिछले वाले अपडेट से संतुष्ट हो तो मैं कहूँगा कि थोड़ा सा वेट करो नेक्स्ट अपडेट का, इसे ना अपडेट करो। लेकिन आपने ऑलरेडी अपडेट कर रखा है तो अपना यूजर एक्सपीरियंस है जो मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। और रही बात इसे डालना कैसे है, तो मैं इंस्टॉलेशन गाइड ऐड कर दूँगा प्रॉपर, जिसको फॉलो करके आप इसे ईजिली अपने फ़ोन के अंदर डाल सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye. और हाँ, प्रोजेक्ट इन्फिनिटी एक्स का वीडियो एक बार जरूर चेकआउट कर लेना, आपको पसंद आएगा। आपको इंस्टॉलेशन गाइड फॉलो करना है, पहले आपको अपने फोन को ऑफ कर लेना है, power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करके आपको फास्टबूट मोड ऑन कर लेना है। अब वर्किंग डेटा केबल का यूज करते हुए पीसी से कनेक्ट, इसी पे आप इस टूल का यूज कर सकते हो जो कि वन टाइम में रिकवरी इंस्टॉल करके दे देता है। मैंने डेडिकेटेड वीडियो दे रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।
यहाँ पे इंस्टॉल हो गया बस सिंगल क्लिक पे और अब हमारा फोन है जो रिकवरी में ऑन हो जाएगा। रिकवरी जैसे ऑन होता है, सबसे पहले आपको यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट कर लेना है। वॉल्यूम अप डाउन का यूज़ करते हुए आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। पावर बटन से आपका ओके का काम करेगा। फैक्ट्री रीसेट हो जाने के बाद आपको बैक आना है, अप्लाई अपडेट पे जाना है और यहाँ पे एडीबी साइड लोड कर देना है। जहाँ पे भी आपने रोम रख रखा है उसे मूव कर लेना एडीबी प्लेटफॉर्म टूल में और सीएमडी कमांड ओपन कर लेना, जो कि मैंने यहाँ पे कर लिया है। अब यहाँ पे हम डालेंगे ADB side load. ADB side load डालने के बाद आपको यहाँ पे रोम को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। अगर एफ डब्ल्यू रिक्वायर्ड है तो पहले एफ डब्ल्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, वो फ्लैश हो जाने के बाद दोबारा एडीबी साइड लोड करके हम यहाँ पे रोम को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे सेम इसी तरीके से और इंटर पे क्लिक करेंगे। विद इन फाइव मिनट आपका रोम सक्सेसफुली फ्लैश हो जाएगा और यहाँ पे रिकवरी पे एक ऑप्शन आएगा यस और नो का। जैसे कि आप देख सकते हो तो यहाँ पे स्टार्टिंग पे फर्स्ट टाइम आपको यस कर देना है और पावर बटन प्रेस कर देना है। अब यहाँ पे आपका रिकवरी दोबारा री ओपन होगा और अगर आप कोई ऐसा रोम फ्लैश करो जिसमें बाय डिफॉल्ट रिकवरी दिया गया है तो आपका रिकवरी रिप्लेस हो सकता है। दोबारा आपको सेम अप्लाई अपडेट पे जाना है, इंस्टॉल के ऊपर एडीबी साइड लोड कर देना है और फिर से आपको सेम रोम को फ्लैश करना है। यहाँ पे मैंने एडीबी साइड लोड डाला और सेम रोम को मैं फिर से यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा और इंटर पे क्लिक। अब सेकेंड टाइम रोम जैसे ही कंप्लीट फ्लैश होगा आपको फिर से जो यस और नो का साइन देखने को मिलेगा। तो इस टाइम आपको जो नो पे क्लिक कर देना है, अगर आता है तो, अगर नहीं आता तो कोई बात नहीं। अब यहाँ पे फाइनल आपको जो फैक्ट्री रीसेट करना है once again two time flashing के बाद और फॉर्मेट डेटा करते ही आपको फिर से सिस्टम रिबूट कर देना है। अब आपने जो भी रोम को फ्लैश किया है इस मेथड से उसका बूट एनिमेशन आ जाएगा और आपका ओएस बूट कर जाएगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया है पूरा प्रोसेस कि कैसे हम एडीबी साइडलोड से रोम को फ्लैश कर सकते हैं इजीली और वन टाइम में बूट करा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो यार लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर देना और सेम गाइड फॉलो करते हुए आप अपने रोम को फ्लैश कर सकते हो अपने डिवाइस के अंदर। So thanks for watching, tata, bye bye.